अखिलेश यादव अब लगातार फील्ड में जा रहे हैं, आज purvanchal के दौरे पर हैं। जिस तरीके से कह रहे हैं कि सदस्यता अभियान चल रहा है उसको बढ़ाने के लिए, कार्यकर्ताओं में जोश भरने के लिए, लेकिन लगातार bjp हमलावर है, ओम प्रकाश राजभर हमलावर हैं। हमारे साथ Uttar Pradesh सरकार में खेल मंत्री गिरीश यादव हैं, जो आजमगढ़ में प्रभारी रहे, वहां bjp ने समाजवादी पार्टी को हराया, उनके गढ़ में हराया। गिरीश जी, ये अखिलेश यादव अब लगातार पहले कन्नौज गए दो दिन, अब वो आज जा रहे हैं वाराणसी, जौनपुर। क्या इस इमेज से बाहर आने के लिए कि एसी वाले नेता हैं?
अभी वो ज़मीन तलाश रहे हैं, क्योंकि ज़मीन पर, ग्रास रूट पर उनका कुछ अब रह नहीं गया है और जनता ने पूरा नकार दिया है। और जब से उनका राजनीति में पदार्पण हुआ, एक तरह से कहा जाए जिम्मेदारी के पद पर, 2012-14 का चुनाव हुआ, वहाँ भी हार गए। 2017 का चुनाव हुआ, वहाँ भी हार गए। 2019 का चुनाव वहाँ भी हार गए। 2022 का चुनाव हुआ, एक तरह से जनता ने उनको नकार दिया है और वो कितना भी क्यों न दौरा कर लें, लेकिन Uttar Pradesh की जनता योगी पर पूरा विश्वास व्यक्त कर रही है, उनके कामों पर विश्वास व्यक्त कर रही है और हमारे जो माननीय देश के यशस्वी प्रधानमंत्री हैं उनके कामों पर विश्वास कर रही है, उन पर विश्वास है और इनके ऊपर कोई विश्वास नहीं, जनता का विश्वास उठ चुका है।
ओम प्रकाश राजभर ने जो कहा कि एसी वाले नेता हैं, उसी छवि से बाहर, उसी इमेज को तोड़ने के लिए जा रहे हैं क्या? लगातार लगातार तीन दिनों से हम देख रहे हैं दौरा कर रहे हैं।
देखिए, उन पर मैंने पहले ही आपसे टिप्पणी किया कि जनता का विश्वास उन पर उठ गया है, अब जनता उनसे कोई अपेक्षा नहीं रखती। राजनीतिक क्षेत्र में जहाँ तक मैं बात करता हूँ, आने जाने का तो सिलसिला है, जाते आते रहें, लेकिन मुझे जो जानकारी है कि समाजवादी पार्टी का सदस्य भी बनना लोग नहीं चाहते।
अच्छा, आप कह रहे हैं कि सदस्यता अभियान को बढ़ाने जा रहे हैं लेकिन कोई सदस्य नहीं बन रहा है।
सदस्य भी लोग नहीं बनना चाहते, वो उनकी सदस्यता भी नहीं लेना चाहते। ऐसा Uttar Pradesh में जो विकास का मॉडल योगी जी ने तैयार किया है, गांव, गरीब, झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले इंसान, नौजवान, किसान और सर्व समाज के हित के लिए जो काम किया है, उसके कारण से अब समाजवादी पार्टी की सदस्यता लेने के लिए कोई तैयार नहीं।
लेकिन purvanchal में तो चुनाव में समाजवादी पार्टी ने बेहतर किया, इसीलिए शायद जा रहे हैं।
आपने देखा कि purvanchal में बेहतर किया। आप जब आप जो है 2022 के चुनाव की बात करते हैं, लेकिन 2000 जो उपचुनाव हुए, जो आजमगढ़ गढ़ माना जाता था और जो इसको अपना घर मानते थे, वहाँ भी इनको जनता ने नकार दिया। तब आने वाले चुनाव में चाहे वो लोकल बॉडी के चुनाव होंगे और चाहे लोकसभा 2024 के चुनाव हो, इनका पूरी तरह से purvanchal से सफाया हो जाएगा।
तो ये आपने सुना क्या कहना है Uttar Pradesh के खेल मंत्री गिरीश यादव का। साफ तौर पर कह रहे हैं कि जनता ने नकार दिया है समाजवादी पार्टी को, अखिलेश यादव को। चाहे जितना आप ज़मीन पर जाएं, लोगों से मिले, इसका कोई फ़ायदा ना लोकल बॉडीज़ के चुनाव में होने वाला है और ना 2024 के लोकसभा चुनाव में। कैमरा प्रमोद के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।